2023 के विधानसभा चुनावों के नतीजे आने के बाद कांग्रेस ने अपनी मजबूती के लिए संगठन में कई फेरबदल किए। एक और कांग्रेस ने इंडिया गठबंधन में सीटों पर तालमेल पर रणनीति बनानी शुरू कर दी है तो दूसरी ओर राज्यों के प्रभारियों को भी बदला है। कई जगह नए कांग्रेस अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। इन सबसे कांग्रेस आने वाले लोकसभा चुनावों में अपनी पकड़ मजबूत बना रही है। कांग्रेस की इस नई तैयारियों से अब ये संकेत भी मिल रहे हैं कि उसके बड़े नेता कहां से चुनाव लड़ सकते हैं। इसी कड़ी में अब Priyanka Gandhi के संभावित निर्वाचन क्षेत्र को लेकर बड़ी खबर आ रही है। कहां से चुनाव लड़ सकती हैं Priyanka Gandhi, देखते हैं इस रिपोर्ट में। 2024 के चुनाव में बड़ी जीत दर्ज करने के लिए कांग्रेस ने अभी कई पत्तों को खोला नहीं है। जैसे अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि राहुल गांधी केवल वायनाड से चुनाव लड़ेंगे या अमेठी से फिर ताल ठोकेंगे। इस बार के चुनाव में Priyanka Gandhi के भी मैदान में उतरने की संभावनाएं बताई जा रही हैं। कुछ समय पहले तक प्रियंका के रायबरेली या अमेठी से चुनाव लड़ने की चर्चा थी, लेकिन उत्तर प्रदेश का प्रभार प्रियंका से वापस लेने के बाद इन अटकलों पर विराम लग गया। अब सियासी गलियारों में नई चर्चा है कि Priyanka Gandhi Telangana में किसी सीट से चुनाव लड़ सकती हैं। दरअसल Telangana चुनाव में Priyanka Gandhi ने कांग्रेस को जीत दिलाने के लिए काफी मेहनत की। देश के इस सबसे नए राज्य में कांग्रेस पहली बार सत्ता में आई है और माना जा रहा है कि अभी कांग्रेस के लिए सबसे ज्यादा अच्छी स्थिति Telangana में ही है। कई सर्वे और ओपिनियन पोल आने वाले चुनाव में कांग्रेस को बड़ी जीत हासिल करने के संकेत दे रहे हैं। हाल ही में हुए फेरबदल में Telangana का प्रभाव भी Priyanka Gandhi की नजदीकी माने जाने वाली दीपा दास मुंशी को दिया गया है। Telangana में कांग्रेस की सरकार संभालने वाले मुख्यमंत्री Revanth Reddy की सीट से भी प्रियंका उतर सकती हैं, जहां उनकी जीत को कोई चुनौती नहीं दे पाएगा। इस तरह 2024 में Priyanka Gandhi सफल पारी के साथ अपने संसदीय करियर की शुरुआत कर सकती हैं। Priyanka Gandhi के चुनाव लड़ने पर अंतिम मोहर आलाकमान लगाएगा, लेकिन फिलहाल उनके प्रत्याशी बनने की संभावनाओं से ही राजनीति तेज हो गई है। db live ki report.